हेलो दोस्त, railway L P C B T three यानी साइको टेस्ट 2019 के लिए फाइव Battery Test या aptitude test क्या है उसके बारे में बात करेंगे, क्योंकि ये हम नहीं RDSO website पे दिया हुआ है, उसी की बात करेंगे ऑफिशियल aptitude test का। तो यहाँ पे मैं उन कैंडिडेट या उन हमारे व्यूअर को बताना चाहूँगा जो मेरे चैनल पे पहले से भी हैं, उन्हें सब कुछ पता है इसके बारे में, लेकिन कुछ लोग उम्मीद में थे कि रिजल्ट आएगा तब साइको या cbt3 की तैयारी करेंगे। तो उनके लिए पांच Battery Test कौन-कौन से है वो पहले आप देख लीजिए। पहला Battery Test memory test है, जिसमें आपकी मेमोरी की टेस्ट होती है। ये भी अलग-अलग पांच प्रकार से लिया जाता है। दूसरा फॉलोइंग Direction Test है, जिसमें दिशा निर्देश समझने की क्षमता होती है। जी, यह भी आपको दो टाइप से लिया जाता है, एक आपका टेबल टेस्ट में लिया जा सकता है और दूसरा क्लॉक टेबल टेस्ट में लिया जा सकता है। इसमें से कितने प्रश्न आएंगे, कितना होगा, वो हर साइको में अलग-अलग डिपेंड करता है। और इस बार जान ही रहे हैं, साइको आपका सीबीटी है, यानी computer based test number three है। उसके बाद Depth Perception Test, यानी आपकी दूरी प्रत्यक्षण, अंदर में गहराई से सोचने की क्षमता को जांच करने के लिए दिया जाता है, जिसमें आपको दो टेस्ट लिया जाता है, brick test and cube test. इनमें से कोई एक भी लिया जा सकता है या दोनों लिया जा सकता है। उसके बाद आप अगला होता है Concentration Test, यानी एकाग्रता परीक्षा, जिसमें आपको किसी भी चीज़ें को टेस्ट करने के लिए अलग-अलग तरीके से फिगर को लेके एकाग्रता दिया जाता है। अलग-अलग फिगर, एक फिगर से पांच आकृति में से आपको सिमिलरिटी टेस्ट करना भी हो सकता है, इसी तरह के रिलेटेड हो सकता है। और फाइनली रेलवे कहता है पांचवा पर, Perceptual Speed Test, जिसको प्रत्यक्षीकरण गति परीक्षण होता है, जिसे बोलते हैं यस या नो टेस्ट। ये एलपी की साइको की बात है, एएसएम की नहीं है। तो एलपी के aptitude test के लिए चलिए ऑफिशियल हमने जो डाटा डाउनलोड कर रखा है, कहाँ से आप भी डाउनलोड कर सकते हैं, RDSO के वेबसाइट पे ये पड़ा हुआ है, उसी को मैं दिखा रहा हूँ। मेरे पास है सहायक लोको पायलट का गाइडलाइंस पूरी तरह से है, इसमें सारी एक एक चीज़ डिटेल कर सकते हैं, आप पढ़ सकते हैं। तो ये आपको जाके अगर आपको चाहिए तो RDSO website पे जाइएगा, वहाँ पे साइको के एलपी सेक्शन का aptitude test में ये मिल जाएगा, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो हम केवल बात कर रहे हैं उस पांच टेस्टों की कि कहाँ से शुरुआत है, तो इसमें डिटेल में दिया हुआ है कि वो टेस्ट शुरुआत कहाँ से है। देख लें, टेस्ट यहाँ से शुरुआत दिया हुआ है पांचों टेस्ट का, memory test, following direction, depth, concentration और Perceptual Speed, पांचों टेस्ट लिया जाएगा। इसके लिए डिटेल में अगर जाएंगे तो देखिए पहला मेमोरी टेस्ट में ही पहला ए है, टेस्ट मेजरिंग योर मेमोरी, आपकी मेमोरी या स्मृति की मापन करने के लिए है। इस टेस्ट में आप नीचे की तरफ आएंगे तो नीचे की तरफ देखें तो यहाँ पे आपको मिलेगा स्टडी एंड मैप टेस्ट, यानी एक मैप में ऐसा फिगर दिया हुआ रहता है, देख लें, इसको दो मिनट आपको देखना होता है या प्रश्न के अनुसार टाइम कम या ज़्यादा हो सकता है। उसके बाद इसी आकृति में बताना है कि ये घर कहाँ बना हुआ था इस ब्लॉक में। ये पहला मेमोरी टेस्ट है। दूसरे टाइप के आप मेमोरी टेस्ट में जाएंगे तो दूसरा मेमोरी टेस्ट आपका इस टाइप के आता है, जिसमें अंगूर का नंबर अट्ठाईस दे दिया है, आयरन का नंबर बयालीस दे दिया है। इसको भी पहले आपको दो मिनट देखना होता है और उसके बाद इसके आंसर को करना होता है। यहाँ पे जहाँ पे नीचे में पूछ देगा कि ये आयरन कितने नंबर है, तो बयालीस नंबर, तो राइट बी होगा। अंगूर कितने नंबर थे, तो अंगूर का नंबर जो अट्ठाईस था वो आपको यहाँ पे डालना है। इस तरह से प्रश्न को करना है। उसी पर अगला मेमोरी टेस्ट आता है आपका, इस टाइप का टेस्ट है, एक जो बड़ा टेस्ट में आ जाएगा उसी को प्रैक्टिस के लिए दिया है सेकंड टाइप वाला टेस्ट को। उसके बाद तीसरे टाइप का टेस्ट की बात करेंगे तो तीसरा टेस्ट है आपका स्मृति का ही, जिसमें दिशा इंस्ट्रक्शन के दिखा हुआ है, जिसमें रूट रेलवे रूट मैप वाला टेस्ट होता है। इस टेस्ट का देखिए यहाँ कोड दिया हुआ है डी ई टी, इसको याद करना है। इस स्थान पे ए आएगा, बी आएगा, सी आएगा, इस तरह से कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए यहाँ पे हमने याद किया तो इसके आंसर में क्या हो जाएगा, आपका आंसर सी हो जाएगा। इसी तरह के जितने भी प्रश्न आए तो प्रश्न संख्या वन का आंसर सी है। उसी तरह जितने भी प्रश्न आएंगे सारे को करना है। नीचे की तरफ आएंगे तो अगला टेस्ट ही मेमोरी टेस्ट है, जिसमें एक रिलेशन बताता है। तो रिलेशन में देखें आप, आदमी का हवाई जहाज से रिलेशन है, ट्रैक्टर का इसमें स्टडी से रिलेटेड है, उसके बाद कंप्यूटर का पिलार से, इस टाइप से बहुत सारे फिगर होंगे, इसको भी आपको देखना है। और उसके बाद आपको इस टेस्ट में आपको यहाँ बताना है इस आदमी का रिलेशन किससे था, कौन से प्लेन से था, तो इस प्लेन से था, इस प्लेन से था, तो ये प्लेन था। उसके बाद ट्रैक्टर का किससे रिलेशन था, तो स्टडी करने वाले कौन से कैंडिडेट से था, तो ऐसा था। उसके बाद कंप्यूटर का रिलेशन कौन से प्लायर से था, तो इस टाइप के प्लायर था। तो इस टाइप से आपको कर कर के करना होता है। उसके बाद एक और मेमोरी टेस्ट आता है, जिसमें इस टाइप के फिगर दिए होते हैं और इस टाइप के फिगर को सही आकृति आपको पहचान करके देना होता है। तो ये इसमें से कोई एक भी आ सकता है, दो भी आ सकता है या एक से ज़्यादा भी आ सकता है। उसके बाद दूसरा आपका टेस्ट है, दूसरे टाइप का टेस्ट जिसको बोला गया था आपका मेजरिंग इन फ्लो डायरेक्शन, जिसमें कौन कौन से आता है, टेबल टेस्ट आता है और क्लॉक टेस्ट आता है, दो टेस्ट आ सकता है। तो टेबल में आप देख रहे हैं कॉलम और रो, तो इसके आधारित बहुत सारे प्रश्न आते हैं। इसमें आपको क्वेश्चन और आंसर एक साथ दे सकते हैं। इसका टाइम अलग-अलग टेस्ट में अलग-अलग होता है। उसके बाद अगला टेस्ट देखेंगे तो अगला टेस्ट यहाँ पे आएगा।
ये घड़ी टेस्ट वाला क्लॉक टेस्ट जिसको बोलते हैं, ये मेजर आपकी उसी टेस्ट में है, सोचने के तरीके में ही। तो उसके बाद फाइनली ये रॉ पंक्ति टेस्ट का टेस्ट आएगा। उसके बाद पाँच तीसरे टाइप का टेस्ट आपका आएगा ब्रिक टेस्ट, यानी measuring your depth perception, third type का ये टेस्ट है, जिसमें ब्रिक टेस्ट आता है और क्यूब टेस्ट आता है, दोनों आ सकता है। तो ब्रिक टेस्ट में भी आप देख लिए। उसके बाद इसमें ही है Depth Perception में आपका हिडन क्यूब यानी छुपा हुआ घन, इसमें कितने घन आपको नहीं दिख रहे हैं, यानी दो नहीं दिख रहे हैं तो दो बताना है। इसमें कितने नहीं दिख रहा है, तीन चार पाँच छः जो भी नहीं दिख रहा है उतना आपको बताना है। ये भी आपको स्पीड में करना होता है, बहुत कम टाइम में। उसके बाद पांचवा टेस्ट है आपका मेजरिंग योर एकाग्रता, जिसमें यस या नो या टाइप भी टेस्ट इसको बोलते हैं, Y N Y N test इसे बोलते हैं। जैसे पाँच सौ नवासी है, पाँच सौ नवासी है तो आपको यस लगाना है। सत्ताईस सौ अड़सठ है और इधर सत्ताईस सौ छियासी है तो ये क्या हो जाएगा, नो हो जाएगा। इस टाइप के टेस्ट बहुत स्पीड से करना होता है, इसमें भी बहुत सारे प्रश्न होते हैं। उसके बाद अगला प्रश्न देखेंगे तो अगले टाइप का आपका टेस्ट है मेजरिंग योर एकाग्रता में ही दूसरे टाइप का टेस्ट है, नंबर की समस्याओं में अलग अलग दिया हुआ है। इसमें से आपको A B C D select करना है, कौन सा एक जैसा वो क्या है अभ्यास के लिए दिया हुआ है। उसके बाद फाइनली जो है इसी में एकाग्रता टेस्ट में ही अलग अलग और भी टेस्ट है। यहाँ देखिए बासठ सत्ताईस उनचास ऐसा ऐसा डिजिट दिया हुआ है। तो इसमें अलग अलग प्रकार के प्रश्न है, जिसमें इस परीक्षण में पचहत्तर प्रश्न दिया जाएगा। इसमें अलग अलग अंक, नौ अंक आया है, ऐसी अवस्था को ई लिखना है जिसमें नौ आया। अलग अलग सारी चीज़ें के इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है। तो इस डिटेल में आप पढ़ेंगे तो पढ़ने में आपको एक आध घंटा लग जाएगा, आराम से पढ़ लीजिएगा। तो ये सारे टेस्ट है आपके करने के लिए। और फाइनली जो फाइनल टेस्ट एक और दिया है उसके लिए है मेजरिंग योर Concentration के लिए, उसी का टेस्ट पेपर दिया हुआ है, किसी एग्जाम से निकाल के दिया हुआ है। और फाइनल टेस्ट है आपका स्पीड मेजर करने के लिए, जिसमें सिमिलरिटी फिगर वाला टेस्ट है। इसमें इस जैसे पहले फिगर में जो रिलेशन है, इस फिगर को दूसरे फिगर से जोड़ना है, कौन सी फिगर सेम के सेम ऐसा है, तो सेम के सेम ऐसा आपको ढूंढने के लिए आपको इसमें जाना पड़ेगा। तो आप देख सकते हैं कि वो सेम के सेम फिगर एक यहीं पे है, बाकी सब इसमें कोई ना कोई चेंज है। तो ए का आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। इसी तरह सारे प्रश्न को आपको करने होंगे। तो ये रहा आपका पूरी टेस्ट का शेड्यूल, और इसको RDSO की वेबसाइट से जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। और कैंडिडेट को कुछ इंस्ट्रक्शन भी दिया जाता है कि सारे इंस्ट्रक्शन आप वहाँ जाके सुने, रात में अच्छी तरह से सोएं, परीक्षा स्थल पे टाइम से पहले पहुँचे, ठीक वही करें जैसा आपको कहा जाए। प्रश्न पूछने में संकोच न करें। प्रत्येक प्रश्न का उत्तर सोच विचार कर दें। जल्दी जल्दी से और सही सही करें। अधिकांश प्रश्नों की सीमा बहुत कम होती है। कठिन प्रश्नों पर समय नष्ट नहीं करें और अपने समीप उत्तर नकल करने की, मतलब किसी कैंडिडेट से नकल करने की कोशिश नहीं करें, क्योंकि आपका उत्तर उनका उत्तर बहुत डिफरेंस होगा। तो ये था साइको टेस्ट का पांच टेस्ट, जिसके बारे में आप देखना चाहते हैं तो rdso की वेबसाइट पे ये पड़ा हुआ है, वहाँ से आप हेल्प ले सकते हैं। जो नए कैंडिडेट हैं, जिस जिन लोगों ने तैयारी कर रखा है उनके लिए और प्रिपरेशन बढ़ाने का टाइम है। यहाँ बीस दिन करीब करीब आपके पास है। Thank you, धन्यवाद।